हेलो बच्चों, welcome back to the question number 11 in the remainder theorem. देखिए थोड़ा सा लेंथी है दिखने में क्वेश्चन, बट इजी होते हैं ये वाले क्वेश्चन। करना क्या होता है, they are saying कि 192 को मल्टीप्लाई 37 को मल्टीप्लाई 1958 को मल्टीप्लाई 1956 को डिवाइड कर दो 19 से, और भाई मुझे रिमाइंडर बता दो। भाई ये कहानी ना बहुत आसान होती है, आपने बस सीखने की लोड है कि यहाँ पे करना क्या, ट्रिक आनी चाहिए। देखो यार 19 से ये 19 डिवाइड होगा 190 पे, यहाँ पे क्या बचेगा, पॉजिटिव 2 रिमाइंडर बचेगा। 19 टू ज़ा थर्टी एट होते हैं, 19 दूनी अठतीस होते हैं, तो यहाँ पे नेगेटिव 1 रिमाइंडर बचेगा। भाई 19 तो कट ही जाएगा, बचेगा 58, और 19 या सत्तावन होते हैं तो यहाँ पे पॉजिटिव 1 रिमाइंडर बचेगा 57, राइट। 19 थ्री ज़ा अगेन 57 होते हैं, तो यहाँ से क्या होगा, नेगेटिव 1 रिमाइंडर बचेगा। अब we know that जो भी यहाँ पे ऑपरेटर होता है रिमाइंडर्स में भी वो सेम ऑपरेटर वर्क करता है, तो आपको यहाँ पे क्या कर देना है, इन सबको मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो भाई two two minus one minus two बनेगा, नेगेटिव नेगेटिव पहले पॉजिटिव कर देता हूँ, ये नेगेटिव इस नेगेटिव के साथ टकराएगा तो पॉजिटिव बन जाएगा। Two multiply one multiply one multiply one अगर मैं करता हूँ तो ये क्या आ जाएगा, मेरा पॉजिटिव 2 ही आ जाएगा, राइट। ये क्या आ जाएगा, मेरा पॉजिटिव 2 ही आंसर आ जाएगा, और कुछ आपको करने की लोड नहीं है यहाँ पे, राइट। तो नेगेटिव नेगेटिव के साथ टकराएगा, that's why positive हो गया। अगर रिमाइंडर नेगेटिव आ जाता तो हम 19 में से नेगेटिव को माइनस कर लेते और फिर से you will get your answer.